नमस्कार, मैं विवेक कुमार, आप देख रहे हैं The Nation Times और शिक्षक दिवस के अवसर पर हम बातचीत कर रहे हैं आज एक के बाद एक जो शिक्षाविद हैं उनके साथ बातचीत का सिलसिला हमने शुरू किया है। और इस वक्त मैं मौजूद हूँ Saint Anthony's School के जो Director हैं वो मिस्टर Brendan Parnell के साथ हम हैं। उनसे जानेंगे कि आज का जो दिन है उसको किस तरीके से वो देखते हैं और कैसा संदेश देना चाहेंगे तमाम हमारे जो है दर्शकों को। सर, बहुत बहुत स्वागत।
नमस्कार जी। जी, टीचर्स डे जैसे आप सब लोगों को पता है कि फिफ्थ सितंबर को मनाया जाता है। ये दिन जो है स्टूडेंट्स अपने ग्रेटफुलनेस, अपना जैसे they try and show it to the teachers.
जी।
मैं शिक्षकों को यही कहना चाहूँगा कि जी ये बच्चे जो हैं ये हमारे देश के भविष्य हैं और हमें इनको विथ एब्सोल्यूट सिंसियरिटी और डेडिकेशन के साथ इनको सही राह और जितना मर्जी हो सके हेल्प करनी चाहिए।
बिल्कुल। अ, आपके बारे में भी जानना चाहेंगे और इस क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में कितने वर्षों से आप सक्रिय हैं, अ, वो हमारे दर्शकों को बताएं।
मेरे को खुद ही याद नहीं है कितने <laughs> वर्ष हो गए मेरे।
जी।
अप्रॉक्सीमेटली 35 36 इयर्स, 35-36 साल हो गए मेरे को, जब से मेरी माता जी चलाया करते थे स्कूल, उस टाइम से शिक्षक शिक्षा से जुड़ा हुआ हूँ मैं।
जी। अ, सर, आज के दौर में, अ, शिक्षा को किस नज़रिए से आप देखते हैं कि, अ, तमाम चीज़ें बदलती हुई, नई शिक्षा नीति की भी बात हो रही है, अ, नए तरीके से पढ़ाने की बात हो रही है, आज किस स्तर पे देखते हैं शिक्षा को?
देखो जी, अब टाइम आ गया है कि भाई जो नए टेक्निक्स है, टेक्नोलॉजी आ रही है वगैरह वगैरह, अब बच्चों को अपना दिमाग इस्तेमाल करने में अपने अलग वे से, अलग अलग तरीके से जो पढ़ाई का जो एड्स आ रही है उस हिसाब से शिक्षा देनी चाहिए।
बिल्कुल। और एक आपका दौर रहा होगा जब आप पढ़ते रहे होंगे, उस वक्त शिक्षक और विद्यार्थी, स्टूडेंट और टीचर में एक जो रिलेशन होता था, आज में और उस दौर में कितना परिवर्तन आप देख पा रहे हैं?
बहुत परिवर्तन है, काफ़ी परिवर्तन है। मेरे एक टीचर हुआ करते थे अग्निहोत्री सर, इत, उनको मैं कभी नहीं भूल सकता। हमारे हिंदी टीचर थे, फैंटेस्टिक टीचर, बहुत बढ़िया टीचर है। स्टूडेंट्स आज भी रिस्पेक्ट करते हैं टीचर को, ऐसी कोई बात नहीं है कि, लेकिन सर्कमस्टांसेस चेंज हो गए हैं।
जी। हम्म।
इन बच्चों को वक्त से पहले किस्मत से अधिक बहुत ज़्यादा मिल गया है, जिसकी ये कदर नहीं करते हैं and they do not realize the importance of studies. Main चीज़ ये है।
सोशल मीडिया का एक दौर जो एकदम से बहुत तेज़ी से आगे बढ़ा है, किताबों के प्रति क्या लगता है कि बच्चे अब, क्योंकि मनोरंजन के बहुत दूसरे साधन भी उनके सामने नज़र आते हैं, तो आप क्या कहना चाहेंगे कि किताबों से क्या बच्चों का मोह भंग हो रहा है, वो सोशल मीडिया की तरफ और दूसरे प्लेटफॉर्म की तरफ ज़्यादा?
बिल्कुल जी, बिल्कुल। रीडिंग की जो आदत हुआ करती थी वो तो बिल्कुल ख़त्म है।
जी।
और बच्चे अब ये हायर क्लासेस के देख लो, इनको आप कुछ भी दे दो, they will go on the net, net से ढूंढ के तो एंड they will बिल्कुल कॉन्क्रीट लाके आपको आपके टेबल पे दे देंगे।
जी।
तो फायदा तो है जो टेक्नोलॉजी ये, ये जो नेट में है, जो हाँ हेल्प हेल्प बहुत हेल्प कर रहा है स्टूडेंट्स को।
हम्म। सर, शिक्षा के क्षेत्र में बहुत लंबे अरसे से आप सक्रिय हैं, आप एक विद्यालय को संचालित भी कर रहे हैं। किस तरह का ख्वाब, किस तरह का सपना लेकर चल रहे हैं, किस तरह का बदलाव समाज में होना चाहिए विद्यार्थियों के माध्यम से?
देखो जी, विद्यार्थियों की जरूरत यह है, सबसे पहले first and foremost they need to respect and regard and love their parents. उसके बाद फिर टीचर आते हैं। जो रिस्पेक्ट और लव पहले हुआ करता था आपके और मेरे टाइम में टीचर के प्रति, वो अब नहीं है इतना। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट सबसे पहले माँ बाप and then teachers, they need to change the attitude towards that.
जी। शिक्षा के क्षेत्र में लंबा अनुभव होने के नाते आज शिक्षक दिवस के अवसर पर तमाम विद्यार्थियों को क्या संदेश देना चाहेंगे कि वो अपने शिक्षा के क्षेत्र में लगातार आगे बढ़ते हुए नई ऊंचाइयों को छू सकें? एक शिक्षक होने के नाते किस तरह का गुरु मंत्र देना चाहेंगे?
Sincerity, dedication and hard work. बिल्कुल absolute complete sincerity and dedication. If you work hard today, your life will be a success ahead.
शिक्षक दिवस के अवसर पर सर बातचीत करने के लिए The Nation Times के साथ बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you very much. Thank you ji.